हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Rupesh Verma और rotational mechanics series के क्रम में आगे बढ़ते हुए स्वागत है आपका Episode 110 में। आज के सेशन में हम centre of mass, centre of gravity और rotational equilibrium के बारे में जानेंगे। साथ ही सेंटर ऑफ ग्रेविटी के मूवमेंट के कारण होने वाले toppling इंसिडेंट्स पर हमारी खास नजर रहेगी। टू स्टार्ट ऑफ, आप ये बताइए, इस ढक्कन को मैं अपने उंगली की मदद से ही कैसे बैलेंस कर सकता हूं? इसका जवाब आसान है। मुझे बस उस पॉइंट को ढूंढने की जरूरत है जहां से ग्रेविटी force के कारण लग रहे Torque को कैंसल आउट किया जा सके। करेक्ट, इस स्पेशल पॉइंट को center of mass कहते हैं और जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है, centre of mass is an imaginary point जहां पर आप किसी ऑब्जेक्ट के पूरे मास को concentrated मान सकते हो। इस ढक्कन के केस में जैसे ही मैंने अपनी उंगली center of mass के नीचे रखी, मेरी उंगली से लगने वाले नॉर्मल रिएक्शन force ने डिस्ट्रीब्यूटेड मास के कारण लगने वाले Torque को बैलेंस कर दिया है। इसका मतलब क्या हम ये कह सकते हैं center of mass वो पॉइंट है जहां पर ग्रेविटी force भी लगता है? नॉट ऑलवेज, क्योंकि centre of mass is a point from where total mass of an object is evenly distributed in all directions. आसान शब्दों में किसी कॉन्टिन्यूअस या डिस्ट्रीब्यूटेड मास सिस्टम के सभी मास एलिमेंट्स के एवरेज पोजीशन को उस सिस्टम का center of mass कहते हैं। ये देखिए, center of mass का मैथमेटिकल एक्सप्रेशन भी यही कहता है। हाउएवर, वो पॉइंट जहां पर आप किसी ऑब्जेक्ट के पूरे वेट को concentrated मान सकते हो, उस हाइपोथेटिकल पॉइंट को सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहते हैं। बट वेट, मास और वेट ये दोनों अलग-अलग कैसे हुए? इसे आप ऐसे समझिए, अगर आप इस पेन को स्पेस पर लेकर जाओगे तो इसका मास कितना होगा? लगभग 100 ग्राम, जो यहां धरती पर भी है। लेकिन स्पेस में जीरो ग्रेविटी होने के कारण इस पेन का वेट mg भी जीरो हो जाएगा। है ना इंटरेस्टिंग? अब आप मास और वेट के बीच के इस बेसिक डिफरेंस को याद रखना। आइडियली जब तक स्पेशल ग्रेविटेशनल फील्ड में कोई चेंज ना हो तब तक center of mass और सेंटर ऑफ ग्रेविटी एक ही पॉइंट पर कोइंसाइड करते हैं। जैसे इस यूनिफॉर्म स्टिक के केस में आप इसके मिडिल पॉइंट पर ग्रेविटी force को एक्ट करता हुआ मान सकते हो।
नेक्स्ट, चलिए आगे बढ़ते हैं Rigid bodies के मैकेनिकल Equilibrium की ओर। बट उससे पहले टेल मी वन थिंग, जब किसी ऑब्जेक्ट पर लगने वाले Net force की वैल्यू जीरो हो तो क्या हम उस ऑब्जेक्ट को मैकेनिकल Equilibrium के स्टेट पर कह सकते हैं? सोच के देखिए। आपको ध्यान हो एपिसोड 108 में हमने कपल forces के बारे में जाना था। कपल वाले एग्जाम्पल में हमने समझा था here the net force is equal to zero, but net torque अभी जीरो नहीं है, क्योंकि दोनों ही forces एक ही डायरेक्शन में Torque जनरेट कर रहे हैं और इसलिए हमारा ऑब्जेक्ट अपनी ही जगह पर रोटेट करने लगता है, जो इस ओर इशारा करता है अगर हम किसी ऑब्जेक्ट को स्टैटिक Equilibrium पर लेकर आना चाहते हैं तो उस पर लगने वाले Net force और नेट Torque दोनों की वैल्यू जीरो होनी चाहिए। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी शायरी। आज दुनिया में चैलेंजेस बहुत है, आज दुनिया में चैलेंजेस बहुत है, फिर भी कहीं ना कहीं से स्टेबल होने का तरीका ढूंढ निकाल लेना ही तो फिजिक्स की खासियत है।
Wow!
विच इंप्लाइज जब कभी किसी ऑब्जेक्ट के लाइफ में कोई एक्सटर्नल force आकर उसके Equilibrium को डिस्टर्ब करने की कोशिश करता है तो ऐसी सिचुएशन में हमारे ऑब्जेक्ट पर पहले से लग रहे forces भी खुद को इस प्रकार एडजस्ट करने लगते हैं कि एक्सटर्नल force के इन्फ्लुएंस को मिनिमाइज किया जा सके। जैसे आप इस बॉटल का ही एग्जाम्पल ले लीजिए, जब मैं इसे ऊपर से पुश करता हूं तो दो चीजें होती हैं। नंबर वन, फ्रिक्शन force अपने आखिरी दम तक, मतलब अपने मैक्सिमम अटेनेबल वैल्यू तक इस बॉटल के Translational motion पर रोक लगाकर रखता है। एंड देन नंबर टू, मेरी उंगली से लगने वाले force के कारण एक नेट Torque जनरेट हो जाता है और ये Torque तो rotational motion शुरू भी कर सकता है, है कि नहीं? नाउ अंडरस्टैंड, किसी ऑब्जेक्ट को स्लाइटली डिस्टर्ब करने पर अगर वो अपने ओरिजिनल पोजीशन पर वापस आ जाए तो उसे स्टेबल Equilibrium कहते हैं, एंड इफ नॉट तो उसे अनस्टेबल Equilibrium कहा जाता है। फर्दर आप देखोगे बॉटल इजीली रोटेट नहीं होगा, क्योंकि जैसे जैसे आप एक्सटर्नल force की वैल्यू बढ़ाते जाते हो, निचले सरफेस से बॉटल के ऊपर लगने वाला नॉर्मल रिएक्शन भी खुद को शिफ्ट करता जाता है इन सच अ वे कि एक्सटर्नल force के कारण लगने वाले Torque को डोमिनेट करने से रोका जा सके। और एक सर्टन लिमिट के बाद आप बॉटल को रोटेट करता हुआ देख सकते हो। फिर बारी आती है ग्रेविटी force की, जो बॉटल के rotational motion पर रोक लगाने की कोशिश करता है। कब तक? जब तक centre of mass critical angle के पार नहीं चला जाता।
आप समझ सकते हैं ये वो एंगल है जब Center of Mass बॉटल के एज के सीधे ऊपर होता है, और अगर इससे ज़्यादा मैंने बॉटल को झुकाया तो यू नो क्या होगा, मेरा बॉटल टॉपल करके नीचे गिर जाएगा। इस प्रकार किसी एक्सटर्नल force के कारण ऑब्जेक्ट का अनस्टेबल होकर उलट जाना Toppling कहलाता है। आसान भाषा में Toppling का कॉन्सेप्ट ये कहना चाह रहा है, कोई भी ऑब्जेक्ट इस प्रकार झुककर हमेशा के लिए नहीं रह सकता, sooner or later it will fall. अगर ऐसी बात है तो फिर इटली की वो मीनार पिछले 800 सालों से कैसे स्टेबल खड़ी हुई है? That is indeed a wonder of this world, है ना? Actually leaning tower of Pisa के नीचे सॉफ्ट और अनस्टेबल सॉइल होने के कारण इंजीनियर्स ने बहुत ही स्मार्टली इस टावर के डिजाइन को स्लाइटली बनाना शेप का बना के रखा हुआ है। आपको यकीन नहीं होगा, ये दोनों फैक्टर्स शिफ्टिंग ऑफ सॉइल और शिफ्टेड सेंटर ऑफ ग्रेविटी झुकी हुई मीनार पर लगने वाले Torque को 800 सालों से आज तक काउंटर बैलेंस करते आ रहे हैं। हैट्स ऑफ। और इसी के साथ आज हमने Rotational Mechanics सीरीज का तीसरा और आखिरी सेशन भी पूरा कर लिया है। एक एक्साइटिंग एपिसोड के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी अगले हफ्ते। तब तक keep commenting, keep sharing. Happy Sunday, happy learning.